नमस्कार दोस्तों, समय कभी नहीं रुकता। आज यदि बुरा चल रहा है तो कल अवश्य ही अच्छा आएगा। नमस्कार दोस्तों, राधे राधे। स्वागत है आपका अपने YouTube channel KB Rashifal में। आज हम बात करने जा रहे हैं कुंभ राशि वालों की। कुंभ राशि वालों का 12 जुलाई दिन मंगलवार कैसा रहने वाला है, उन्हें आने वाले समय में किन किन चीजों से सावधान रहना होगा और कुंभ राशि वालों को आने वाले समय में वो कौन कौन सी खुशखबरियां मिलने वाली है। तो दोस्तों, आज हम आपको इस वीडियो में बताएंगे कुंभ राशि वालों का पारिवारिक जीवन कैसा रहेगा, उनका बिजनेस व्यापार कैसे चलेगा, उनका प्रेम संबंध कैसा रहेगा और साथ ही साथ उनका स्वास्थ्य कैसा रहेगा। तो दोस्तों, अगर आपकी भी कुंभ राशि है तो इस वीडियो को पूरा देखें। दोस्तों, आज मंगलवार है, बजरंगबली महाराज का दिन है। दोस्तों, कमेंट में जय बजरंगबली महाराज जरूर लिखना। दोस्तों, वीडियो को लाइक करें और अगर आप चैनल पर पहली बार आए तो चैनल को सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन बेल को ऑल पर सिलेक्ट करें। आप बात करते हैं दोस्तों आज के पंचांग की। आज का पंचांग है 12 जुलाई 2022 दिन मंगलवार। आज की तिथि है त्रयोदशी। आज का नक्षत्र है मूल नक्षत्र। पक्ष चल रहा है शुक्ल पक्ष। दोस्तों, आज सूर्यदेव उदय होंगे सुबह पांच बज के इकतीस मिनट में। सूर्यदेव अस्त होंगे शाम छह बज के उनचास मिनट में। दोस्तों, आज का शुभ समय सुबह दस बज के अंठावन मिनट से दोपहर बारह बज के संतावन मिनट तक रहेगा। अगर दोस्तों कोई शुभ काम करना है तो इसी समय करें, आपके लिए शुभ रहेगा। और साथ ही साथ आज का अशुभ समय है दोपहर दो बज के सात मिनट से दोपहर दो बज के चौवालीस मिनट तक। दोस्तों, आज आपका लकी नंबर है दो और लकी कलर है गुलाबी। आप बात करते हैं दोस्तों आज के चाणक्य नीति ज्ञान के बारे में। चाणक्य जी कहते हैं, अक्सर परेशानी से घिरे रहते हैं ऐसे घर। जी हाँ दोस्तों, आचार्य चाणक्य ने एक श्लोक के माध्यम से कहा है कि जिन घरों में ब्राह्मणों का आदर सम्मान नहीं होता, जहां वेद पुराणों की ध्वनि नहीं गूंजती, जिस घर में अग्निहोत्र अर्थात हवन आदि शुभक्रम नहीं होते, वैसे घरों में नकारात्मक शक्तियों का वास होता है। उनका जीवन हमेशा दुख और तकलीफों से घिरा रहता है। ऐसे घरों को शमशान के समान समझा जाता है। वहीं जिस घर में नियमित तौर पर यज्ञ, कर्म, हवन आदि किया जाता है और ब्राह्मणों का आदर सत्कार किया जाता है, वहां पर सकारात्मक शक्तियों का संचार होता है। ऐसे घर को स्वर्ग माना जाता है और यहाँ देवी देवताओं का भी वास होता है। तो दोस्तों, आज का चाणक्य नीति ज्ञान आपको पसंद आया हो तो एक लाइक जरूर कर देना।
आप बात करते हैं दोस्तों आज के कुंभ राशि फल के बारे में, कैसा रहेगा आपका आज का दिन, आइए जानते हैं। तो दोस्तों, अपनी बीमारी के बारे में चर्चा करने से सावधान रहें। खराब तबीयत से ध्यान हटाने के लिए कोई और दिलचस्प कार्य करें, क्योंकि इस बारे में आप जितनी ज्यादा बातें करेंगे उतनी ही ज्यादा तकलीफ होगी। आपकी माता पद से आज आपको धन लाभ होने की पूरी संभावना है। हो सकता है कि आपके मामा या नाना आपकी आर्थिक मदद करें। बच्चे कोई दिल खुश करने वाली खबर ला सकते हैं। दोस्ती में प्रज्ञानता के चलते रोमांस का फूल फिर से खिल सकता है। दोस्तों, साझेदारी की परियोजनाएं सकारात्मक परिणाम से ज्यादा परेशानियां देंगी। ध्यान रहे, कोई आपका बेजा फायदा भी उठा सकता है और उसे ऐसा करने देने के लिए आप खुद से ही नाराज हो सकते हैं। कोई रोचक मैगजीन या उपन्यास पढ़ के आज के दिन को आप अच्छी तरह से व्यतीत कर सकते हैं। यह दिन आपके जीवन में बसंत काल की तरह है, रोमानी व प्यार से भरा, जहां सिर्फ आप और आपका जीवन साथी साथ हो। साथ ही दोस्तों, आय की सुधार के लिए आप कड़ी मेहनत कर रहे हैं, जो जल्द ही रंग लाएगी। आपका कैरियर आज पूरी तरह से उज्जवल है और आपकी योग्यता आपको हर जगह पहचान दिलाएगी। अपनी बात और योजनाओं को फोन, ईमेल, चैट या सोशल मीडिया आदि माध्यमों से साझा करेंगे। इससे आपको बढ़ोतरी होगी और आपको प्रसिद्धि भी हासिल होगी, क्योंकि इसके द्वारा आपको कोई नौकरी का अवसर प्राप्त हो सकता है। एक जश्न या पार्टी भी आज आपके कार्ड में है। आप आज लोगों से मिलने जुलने के इच्छुक रहेंगे एवं आपका आत्मविश्वास बेहद उच्च रहेगा और पूरी दुनिया को अपनी मुट्ठी में कर लेने जैसा होगा। आप अब वह करने के लिए तैयार हैं जो आप करना चाहते हैं, लेकिन ध्यान रहे, अच्छे परिणामों के लिए महत्वाकांक्षा की आवश्यकता होती है। दोस्तों, यह दिन गड़बड़ी भरा भी रहेगा, जहां परिवार में किसी सदस्य की लाइलाज बीमारी के कारण आप असहाय महसूस करेंगे। ऐसे में पार्टनर के साथ बिताया समय आपको राहत पहुंचाएगा। इन अलौकिक पलों में आपकी चाहत को नया मोड़ और साथ ही जीवन में आगे बढ़ने की ताकत मिलेगी। आज आप फुल ऑन पार्टी में रहेंगे, अपने सोना के साथ मजेदार और अच्छा समय बिता सकते हैं और सामाजिक जीवन या पार्टी का भी आनंद लेंगे। आप अपने पार्टनर को समझेंगे और वो आपको हमेशा खुश करेगा। अगर पिछले रिश्तों में आपका अनुभव अच्छा नहीं रहा तो उन बुरी यादों को अपने मन से निकाल फेंकें। साथ ही दोस्तों, आपको दोस्तों का प्यार पाने के लिए थोड़ा नर्म तो बनना पड़ेगा।
आप यह नहीं जानते, लेकिन आपको घमंडी समझा जाता है। इसलिए यह सबसे अच्छा समय है कि आप दूसरों की आलोचना करने के स्थान पर अपनी भूतकाल की गतिविधियों का विश्लेषण करें। यह आपके लिए अपने अंतर्मन में झांकने का बहुत अच्छा समय है और आपको इसका उपयोग अपनी कमियां दूर करने के लिए करना चाहिए। अब बात करें दोस्तों आपके आज के लव लाइफ की, तो दोस्तों आप काफी भावनात्मक हैं और संभावना है कि आपको अपने जैसे ही कोई भावनात्मक और उत्साही बंदा भी मिल जाए, लेकिन आपको उसके साथ नहीं चलना क्योंकि उससे आपके हाथ निराशा ही लगेगी। ये तो आपको पता है कि आकर्षण भी चुंबक के विपरीत ध्रुवों में ही होता है। ध्यान रहे, आप अपनी अपेक्षाओं को थोड़ा कम करें और अपने स्तर के लोगों के साथ ही दोस्ती बढ़ाने की उम्मीद करें। हो सकता है आप बाद में उनके साथ बिजनेस भी कर पाएं। अब बात करें दोस्तों आपके आज के व्यवसाय अथवा कैरियर की, तो दोस्तों पिछले कुछ दिनों से अलग-अलग दिशाओं में आपका मन भाग रहा है और निर्णायक निर्णय लेने से आप असमर्थ महसूस कर रहे हैं। बहरहाल आज आपको दृष्टि की एक दुर्लभ स्पष्टता का अनुभव होगा दोस्तों, और आप अपने कार्यस्थल पर मुद्दों के बारे में स्पष्ट और उचित निर्णय लेने में सक्षम होंगे। आपको किसी से अच्छी कैरियर सलाह मिलने की भी संभावना है। आज आपको किसी ऐसे व्यक्ति के साथ संपर्क में आने की संभावना है जो आपके भविष्य के लिए आपका निर्धारण एवं आपके कैरियर के लिए भी बहुत प्रभावशाली साबित होगा। तो दोस्तों ये था आज का कुंभ राशि का राशिफल। रोज की कुंभ राशि देखने के लिए आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन ऑल पर सिलेक्ट करें, जिससे हमारी सभी वीडियो आप तक सबसे पहले पहुंचे। आपका दिन शुभ हो। नमस्ते दोस्तों, राधे कृष्णा।